वेलकम वीडियो और आज की वीडियो में भी आपका स्वागत है वीडियो नंबर थ्री पीवाई क्यूस नंबर थ्री चलो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेशन आपकी टीवी स्क्रीन पर आ चुका है जो कि क्या कह रहा है विच वान दो फॉलिंग इस दिमांड स्टेट वेर क बट फिर भी हम पैसे दे रहे हैं कि भाई इस चीज से आफत छूटे इस प्रॉब्लम से हमारा पीछा छूटे कौन सी प्रॉब्लम भाई हमें चलो इस पर वापस आएंगे दो मिनिट बात पर पहले पॉइंट वाइस कवर करते हैं पहला वाला अन्होलसम डिमांड अन्हो करेंगे खरीदता हूं कंदे आपको लगे मैं अपका एकजंपल भी नहीं ले रहा हूं उन लोगों का एक्जंपल ले रहा हूं जो क्या कन्जिम करते हैं आलकाहॉल सिगरेट यह सब चीज़ें जो कंजम्शन करते हैं उनको पता है कि भाई और बाडी में लिवर खराब हो हो सकता है smoke करने से भाई उससे डब्बे पही लिखा होता है smoking cause cancer unwholesome they know it but still they cannot stop themselves they are addicted to it so this is unwholesome demand by addiction unwholesome demand तो ऊपर तो कोई ऐसी कोई बात ही नहीं कर रहा कि consumer dislike your product and even pay to avoid it भाई यह तो अलग चीज कह रही है unwholesome मतलब मेरे को पता है कि यह चीज खराब है बट फिर में consume कर रहा है अगला क्या है declining demand decline हो रही है पहले लोग जादा खरीते थे consumption बहुत जादा हाई थी धीरे धीरे करके कम होती चलेगी कम होती चलेगी आज की date में मिरे को बताओ music cds का अगर मैं example लें ठीक है music cd का अगर मैं यहां पर example लूँ तो क्या कोई आज की date में cd खरीता है में को तो नहीं लगता बहुत टाइम पर पहले बहुत लोग खरीते थे collection होती थी लोगों की कमरे में कि इतनी सौरी cds पढ़ी आज की कि नेगेटिव डेमांड भी नेगेटिव मतलब उल्टी डेमांड नहीं नेगेटिव डिमांड का यहां पर मतलब होता है कि भाई लोग कोई चीज को होने नहीं देना चाहते let's suppose एक्जैम्पल लेते हैं हाँ में पास एक गाड़ी है ठीक है मगर मैंने गाड़ी खरी दी तो मैं यह सोच के थोड़ना लाया हूं कि चोर को गिफ्ट कर दूंगा चोर ले जाएगा चोरी करके मैं चाहता हूं नहीं तो मैं क्या करूंगा उसके लिए कार के लिए इंशोरेंस लूँगा कार की इंशोरेंस लूँगा ठीक है कार की इंशोरेंस क्यों लूँगा मैं नहीं चाहता कि मेरी गाड़ी चोरी हो उसके लिए मैंने कह ले लिए कार इंशोरेंस तो यह हो गया हमारा नेगेटिव डिमांड मैं नहीं चाहता हूं कि मेरी कार की को कोई चोरी करे या फिर मैं एक्जामपल और ले लेता हूं वह health insurance या life insurance कोई बिमार नहीं पढ़ना चाहता कोई मरना नहीं चाहता बढ़ फिर भी लोग insurance देते हैं पैसे देते हैं negative demand ठीक है clear आगे चलते है लास्ट वाल हमारा latent demand अब देखो यह कुछ ऐसा है latent का मतलब क्या होता है कि मेरे पास या consumer के पास कोई ऐसा product है जिससे वह अप पूरी नहीं कर पा रहा है let's suppose उसको अपने family members से वीडियो call करनी है चैट करनी है लेकिन उसके बस कौन सा phone है उसके बस फोन है Nokia का जो पुराना वाला कीपैड वाला ग्यारा सो जिसको बोलते है Nokia ग्यारा सो वाला फोन है जिसमें आ वाट्सएप चलता बस एक normal call और SMS करने में भी आपको एक महीना लगता है कि उसमें सी दबाने में दो बर दबाना पड़ता है और ऐसे multiple times उसको दबाना पड़ता है तो latent demand क तो इसका question का answer क्या हुआ customer dislike your product मैं नहीं चाहता मेरी गाड़ी चो रही हो ठीक है मैं नहीं चाहता कि मुझे मुझे health की health में कोई problem हो बट फिर भी मैं insurance लूँगा health protection के लिए car insurance लूँगा car को बचाने के लिए तो इसका answer हो जाएगा 3 unwholesome demand से मत confuse हो न होती है कि cigarette consumption alcohol consumption ठीक है जो मुझे पता है कि मेरे लिए अच्छा नहीं है बट फिर भी लोग करते है तो that is what it is आगे चलते नेक्स्ट वाला अगला question कह रहा है बच्चो evaluate the statement according to the brand asset evaluator model of brand equity brand asset evaluator model of brand equity यह क्या कहता है भाई देखो यहां से मेरी बात सुनना brand asset evaluator model के नदर ना चार components होते हैं पहली में बता दूँ ठीक है पहला है energized difference ठीक है यह वाला point पहले मैं समझा देतो energized difference कहता है कि भाई मेरा brand आप से अलग कैसे है या और brand से अलग कैसे है how am I different from the other brands this is brand energized difference ठीक है कि how can one brand differentiate itself from the other brands in the eyes of consumer कि भाई जो चीज़ मैं देता हूं और कोई brand दे नहीं सकता हूं ठीक है second second है relevance हाओ relevant the brand is to a particular customer के भाई मेरे लिए specific brand कितना relevant है that means कि क्या वो brand मेरे expectations को मीट करेगा customer की expectations को मीट करेगा तो relevance वो गया हर्ड पॉइंट आता बेटा यहां पर esteem यह brand ऐसे ट्वैलिवेटर मॉडल के अंदर की पॉइंट बतारों चार होते हैं तीसरा है एस्टीम मेजर करता है कि बाई brand कितना मलब customer कैसा उसको सोचता परसेप्शन क्या है कि कस्टमर क्या सोचता ब्रैंड के बारे में उसकी quality के बारे में कि उसके features कि और लॉयल्टी इसका मतलब है कि लोगों के नजरों में या ब्रैंड के बारे में लोग क्या सोचते हैं क्या उसके बारे में feel करते हैं कैसा मुझको लगता उसकी quality कैसी है उसके features कैसे हैं और क्या मैं उसके लिए loyal हूं क्या लोग उसके लिए loyal है लोगों को क्या नजरी है इस brand के लिए तो यह हो गया हमारा esteem और fourth वाला हो गया हमारा बच्चो knowledge क्या लोगों को मेरे brand के बारे में पता है क्या लोगों को मेरे बारे में पता है information है कि मैं क्या बेचता हूं या मैं कौन से products में deal करता हूं is it known to the customer क्यों कि काफी बच्चों को पता ही नहीं होता काफी लोगों को पता ही नहीं होता कि brand का नाम सुना है बढ़ पता नहीं क्या बेचता है पता ही तो वह है knowledge का gap अब देखो यह करके statement पढ़ेंगे आपको समझ आजेगा knowledge measures the degree to which a brand is seen different from others as well as its pricing power knowledge का मतलब अभी अबने बढ़ा था कि लोगों को क्या मेरे बारे में पता है awareness ठीक है knowledge measures the degree to which brand is seen different from others नहीं भाई different different करें तो भी हमने बढ़ा पहला पॉइंट कौन सा था है energized difference तो यह मैजर कर रहा है energized difference तो यह हो गया हमारा पहला statement गलत अगला एस्टीम मेजर तो perception of quality भाई हां हमने लिखा ही loyalty यह भी लिखा how well the brand is regarded and respected तो भाई इसका क्या हो जागा पहला incorrect दूसरा correct तो यह हो गया first वाला incorrect second वाला correct option number four फटा फटा आगे चलते हैं third वाले पर if and coaching institute provide some supportive study material along with teaching then which one of the following service mix category would it be by coaching institute पढ़ाते भी है उनका main काम है ठीक है और दूसरा काम क्या है आपको समझाना और तीसरा काम क्या है जब आप उनके पास जाते हो आपको notes देते हैं कोई assignment देते हैं कोई test बगारा series देते हैं तो उसमें कुछ आपको service मिल रहा है hybrid का मतलब होता है 50-50 50% product 50% मिलेगी आपको service यानि की restaurant जहां पर आप जाके बैठते हो वह आपको पूछता भी है क्या खाओगे आप बताते हैं यहीं ला तो वह लेके आता है आप खाते हो तो आदा product मिला आदी service मिली 50-50 hybrid ठीक है major service मेजर सर्विस का मतलब क्या हुआ कि ज्यादा हमार को मिलेगी service और थोड़ा बहुत मिलेगा हमार को थोड़ा बहुत क्या मिलेगा goods यानि की tuition service जो भी आपने coaching institute वाला पड़ा तो second वाला इसका क्या हो जागा if the coaching issue provide supportive study material थोड़ा बहुत study material supportive study material प्रवाइड कर रहा है along with teaching तो बहुत मेजर क्या हो रहा है 75% टाइम्स क्या हो रहा है एप्रोक्स बता रहा हूं यह exact figures नहीं 75-25 75 क्या मिला प्रोड़क्स ठीक है 80 और 20 भी ले सकते हो आपको जो अच्छा लगे उसके बाद आ जाता है tangible goods with service अब देखो इसका example मैं देता हूं आपको example कार जब पेटा हम गाड़ी लेने जाते हैं ठीक है वह हमार को वह sales boy खड़ा होता है वह बताता है भी सर इसमें यह भी है वह यह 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 समझाता है वह अच्छे से मगर हम लेने क्या गए थे सिरफ सुनने गए ते यह गाड़ी लेने गए ते मेजर प्रोड़क्ट 75% मिल गया मारका प्रोड़क्ट और 25 परसेंट यह 20 परसेंट के कर विसम मतलब पूरी की पूरी सर्विस बाल कट वाने क्या था मैं कुछ प्रोड़क्ट होना लेके आया हूं मेरे तो बाल काट ली है उन्होंने है ना तो यह सर्विस हो गया है तो इसका अंसर होगे सेकिंड अब चलते फटा-फट से अगला वाला लास्ट क्वेशन आ फॉ सब्स्टेंशल ग्रोथ पॉटेंशल फॉर ओल लो मार्केट पेनेटरेशन लो मार्केट पेनेटरेशन पेनेटरेशन का मतलब मैंने कल भी बताया था कितना ज्यादा फरक पड़ता है कितना ज्यादा काम किया है कितना ज्यादा कंपनी ने उस सेग्मेंट पर काम किया उस को बनाने के लिए काम किया उस मार्केट को पेनेट्रेट किया हिलाया है कितना ज्यादा लो मार्केट लो मार्केट पेनेट्रेशन मतलब कम काम किया है कम फर्म है उसमें अभी लोक मार्केट पेनेट्रेशन इंडेक्स इंडिकेट सब्स्टैंशल ग्रोथ पोटेंशल फॉर भाई अभी इसमें जाधा लोग नहीं है अभी इसमें जाधा competition भी नहीं है product भी जाधा नहीं बना हुआ आपकी ही पहली company हो सकती है में भी example मैं ले लू यहाँ पर example आज की rate में कितनी गाड़ियों उड़ती है कितनी गाड़ियों उड़ती है अभी तो एक भी नहीं उड़ती है ठीक है तो कोई गाड़ी नहीं उड़ती तो अभी हम ले सकते है market penetration for flying cars is very low यह non-existing है लोग ठीक है flying cars अभी competition है इसमें नहीं companies है इसमें नहीं अभी तो EV वार चड़ वह है electronic vehicles की है ना market penetration अभी क्या है लोग ठीक है generally price competition increases and margin falls when market penetration index is already high competition price competition increase करता है margin fall करते हैं obviously जब price competition increase होगा जाद से जाद कंपनियां उसमें step-in करेंगी और भी जादा लोग उसमें आना चाहेंगे competition बढ़ेगा market penetration जादा हो जाएगा तो उसमें margin भी तो कम होगा profit भी तो हमारा कम होगा कम हमार को price रखना पढ़ेगा जादा रख देंगे तो कोई खरी देगा नहीं तो भी पहला वाला भी सही है दूसरे वाला भी सही है पहला वाला क्यों सही है low market penetration substantial growth potential है जादा लोग नहीं आते अभी बगाड़ी बनाने उड़ने वाली ठीक है और दूसरी चीज क्या है कि market penetration index is already high second वाले में कह रहा है कि अगर prices price competition बहुत जाद है because margin बहुत कम है because competition बहुत जाद है penetration बहुत जाद है तो both the statements are correct अब चलते हैं thank you की तरफ मिलते हैं अगली वीडियो में जाद है